हालो स्टुडेंट्स टूडे वी और गॉइंग तॉपिक डैट इस प्रॉपर्टीज ऑफ कॉलाइट्स ठीक है हम कॉंटीनू कर रहे हैं उसी टॉपिक को ठीक है पीछे हमने जो प्रॉपर्टीज ऑफ पड़ी थी बैसिकली कौन कौन सी पड़ी थी आपको पता ही है बैसिक प्रॉपर्टीज सेकिंड कॉलिगेटी प्रॉपर्टीज सर्ड मेकैनिकल प्रॉपर्टीज फॉर्थ अप्टिकल प्रॉपर्टीज एंड फेफ्ट इलेक्रिकल प्रॉपर्टीज तो इलेक्रिकल प्रॉपर्टीज में हम कौन कौन से पढ़ रहे थी बैसिकली फ्रिक्शन electrification, second हमने पढ़ा था basically preferential absorption and third हमने पढ़ा था zeta potential, fourth हम पढ़ने जा रहे हैं that is electrophoresis, ठीक है, electrophoresis का मतलब क्या होता है basically, phoresis, electro means that is the electricity, तो electrophoresis का मतलब क्या है basically देखो, इसको पहले मैं आपको एक diagram के थूँ समझाऊंगी, suppose मेरे पास यह क्या है that is the collidal solution, collidal solution आपको पता है कैसे बनता dispersed face or dispersion medium से, तो यह जो red color से मैंने यह डाले हैं यह है आपके पास dispersed face और जो blue वाला है वो क्या है, आपके पास dispersion medium, ठीक है, तो अब क्या होगा basically, आपको मैंने पहले भी बताया था जब हमने electrical properties discuss करी थी, जो collidal particles होते हैं, उनके उपर कौन सा चार्ज होता है, same क्या, opposite, collidal particles, same charge होते है, collidal particles के उपर क्या होता है, मैंने आपको बताया था, same charge होता है, अगर positive है, तो सब में positive होगा, negative है तो negative होगा, उसका opposite charge किसमें पहले आता है, dispersion medium में, तब भी तो वो क्या होता है, electrically neutral होता है, ठीक है, आप देखो, अगर यहाँ पर collidal particle है, और मैं कहते हूँ, collidal particle के उपर, suppose मान के चल रही हो, मैं same charge, suppose for example, मैंने माल गया, इन collidal particle के उपर क्या है, positive charge है, ठीक है, suppose मान के चल जूँ, पॉजिटीटिव और एक नेगेटिव तो जैसे ही बेसिकली पास कराऊगे तो क्या होगा गोगा पॉजिटीव पास कराई तो जो क्लाइडल पास कराई तो जो कोईडल पार्टिकल्स है वह कौन सी प्लेट की तरफ भागना शुरू करेंगे पॉजिटिव से negative की तरफ मतलब collateral particle का movement हो गया under the influence of electricity electricity pass कराने पर collateral particle का क्या हो गया movement हो गया अगर यह आपर positive charge के collateral particle थे तो वो negative की तरफ भागेंगे अगर negative charge के particles हैं तो वो किस की तरफ भागेंगे positive की तरफ ठीके तो it means the moment of collateral particles under the influence of electric field that is folder electrophoresis एतनी बाद फ्रेरे नेक्स्ट इलेक्ट्र ओस्मोसीज ओस्मोसीज आपने पढ़ा है ओस्मोसीज क्या होता है बैसिकली दा मुवेंट ऑफ सॉल्वेंट पार्टिकल फ्रोम लोग ऑंसेंटरिशन तुदा हाई कंसेंटरिशन थूआ स्यामी प्रिमेबल मेंब्रेन डाट इस मतलब क्या ओस्मोसीज में सिरफ सॉल्वेंट पार्टिकल का मुवेंट होता है लो कंसेंटरिशन से हाई कंसेंटरिशन में लेकिन एक सैमी पर्मेबल मेंब्रेन के तूप क्योंकि जो वो सैमी पर्मेबल मेंब्रेन होती है वो सॉल्यूट को ऐलो नहीं करती बैसिकली इसको हम क्या वो लेंगे अब यहां पर जो सॉल्वेंट पार्टिकल है उसको हम किस से रिपरजेंट करते हैं बेसिकली बिस्पाजन मीडियम से तो मतलब यहां पर आपको देखो मैंने यहां पर एक डाइग्राम बना रख्या है कुछ इस तरीके से हमने सॉलिशन चेप्टर में भी डाइग्राम बनाया था ठीक है तो सुपोज मैं कहते हूं कि यह एक कंपार्टमेंट है एक कंपार्टमेंट को मैंने किसमें दो कंपार्टमेंट में डिवाइड कर दिया है ठीक है यहां पर बीच में डाला हुआ है कोलाइडल सॉलिशन और साथ में क्या है वाटर ह लेवल होता है कि suppose यह यहां तक फील्ड है ठीक है कुछ इस तरीके से और साथ में क्या लगा दिया मैंने इलेक्टरिक फील्ड एक के उपर प्लेट के उपर पॉजिटिव चारज है दूसरे के उपर नेगिटिव चारज है और यह जो सब्र कॉमपार्टमेंट सेप्रेट हुए में यह कि से सब्रेट हैं सेमि प्रमेबल豆 मांब्रेंड किरति यहां अब छो आपके आपके बोला था होता रूसरे तूसरा D इस पर मीडियम होता है deposit पॉर सुपोस्य महां चलünde हactively कि suppose उनके particles के उपर क्या है negative charge है और यहां पर dispersion medium के उपर क्या होगा फिर positive charge होगा तो suppose मान के चल रहे हैं कि suppose जो dispersion medium है इसके उपर क्या है suppose क्या हमालिया हमने positive charge है तो जैसे आप electricity पास कराओगे तो यह positive charge किसकी तरफ भागना शुरू करेगा तो यहां से क्या होगा जब पानी इधर आना शुरू होगा मतलब dispersion medium का moment होगा under the influence of electric field क्योंकि electric field यहां positive charge है और dispersion medium पर क्या है negative charge है तो negative किसके पास आएगा positive के पास तो यहां से water का level क्या होता चला जाएगा कम होता चला जाएगा क्योंकि कि जो moment हो रही है वो क्या हो रही है negative 2 positive हो रही है through an semi-permeable membrane तो यह water का level यह dispersion medium का level सुपोज यह कम हो गया और यहां पर क्या हो जाएगा राइज हो जाएगा समझा रहे है बाद तो मतलब क्या है electroosmosis का the moment of dispersion medium under the influence of electric field जब dispersion medium की moment होती है under the influence of electric field through a semi-permeable membrane that is known as a electroosmosis ठीक है अब मुझे एक चीज़ बताओ यह जो लेक्ट्रो फोरेसिज़ है इससे आपको क्या पता चल रहा है हम यह प्रोसेस्स कर रहे हैं सिदी जी बात है आपको यहां से इतनी बात तो confirmed है आपको यहां से पता चल रहा है कि आपके पास जो डिस्पोर्ज फेस या डिस्पोर्जन मीडियम है उसके उपर कौन सा चार्ज है समझ रहे हो अगर आपके पास यहां पर सुपोर्ज इस पर फेस है किसमें इलेक्ट्रो फोरेसिस में प्लेट्स लगी है आपको नहीं पता इस पर कौन सा चार्ज है अगर वह नेगेटिव की तरफ भागा तो क्या मालोगे पॉज की उपर भी बता सकता है और बेसिकली डिस्पाजन मीडियम के उपर भी बता सकता है क्यों अगर इसने जैसे इस्पाजन मीडियम का आपको पता चल गया यहां पर सुपोस्थ यह पॉजिटीव पी तरफ भाग रहा तो इस पर कोन सा चार्ज है नेगिटिव क्लाइडल पा ना जैसे English में पढ़ते हो Surprised का Synonym क्या है Astonished पढ़ते हो ना Synonym मतलब same meaning same Earth जिनका होता है ना same meaning coagulation precipitation या flocculation तो ये तीनों के तीन क्या है generally similar है ठीक है एक यी बात है तो coagulation का मतलब क्या होता है बेटा वैसे भी coagulation का मतलब है इकठा होना ठीक है aggregation सुपोज मैं बोल रही हूँ कि ये मेरे पास क्या है आपके पास collidal solution है collidal solution में ये क्या है dispersed face है कौनसा this one dispersed face और ये जो blue वाला है that is a dispersion medium ठीक है तो collidal particles ये पड़े हुए हैं कि इसके अंतर dispersion medium के उपर अब coagulation का मतलब क्या होगा आपको पता है कि अगर dispersed phase के particles के उपर same charge होता है सुपोज मैंने माल लिया यहां पर positive charge है तो अगर यहां पर positive होगा यहां पर भी क्या होगा इस particle के उपर positive होगा तो positive charge तो क्या करते है आपस में repel करते हैं तो ये particles इकठे कैसे होंगे problem आ रही है न coagulation का मतलब भी क्या होता है इकठा होना तो ये particles इकठे कैसे होंगे कि आप इसकी अंदर कुछ amount क्या करतो electrolyte का add करतो तो जैसे आप electrolyte add करोगे तो ये electrolyte कौन सा add करोगे अगर dispersed phase के उपर positive charge है तो आपने जो electrolyte लेना है वो इसका opposite लोगे मतलब सुपोज मैंने क्या ले लिय नेगेटिव जैसे सुपोज मैं करते हूं एनने सीएल है डाट इसके उपर positive charge होता है तो यहां से कौन सा लोगे नेगेटिव अला डाट इस सील नेगेटिव तो यह क्या करेगा पॉजिटीव नेगेटिव को क्या करेगा अट्रेक्ट करेगा और यह जो पार्टीकल यह क् इकठे हो जाएगे समझार यह बाग जैसे for example मैं बहुत अच्छे एक्जैंपल देती हूं का डेली रूटीन में जो हम यूज करते हैं जैसे आपके पास मिल्क होता है ठीक ना मिल्क की अगर को आगलेशन करनी है ठीक है मिल्क कभी ऐसे मिल्क के पार्टिकल्स इकठे होगे तो वो क्या बनाते हैं Cheese मतलब क्या बोलते हैं है पनीर हिंदी में ठीक है पनीर बनाते हैं तो इकठे कैसे करते हो अगर घर में आप देखते हो नंडर क्या डाल दूर के अंदर करम दूर निम्बू स्कुईज कर दो तो क्या बोद भट जाएगा दूद ऑर पार्टिकल बनते हैं तो मतलब वो क्या हो जाते हैं नीचे बैड जाते हैं थीक है उसी को हम क्या बोल रहे हैं Coagulation या Flockulation या Precipitation थीक है तो वो जो निम्बू है ना वह अगर हम according to इस concept के according बेखें तो वो निम्बू कैसे काम कर रहे हैं एलेक्ट्रोलाइट क्योंकि उसकी वजह से वो दूद फटा है और दूद फटने के बाद क्या है जो पार्टिकल्स को अगुलेट हुए वो नीचे बैठे हैं और वो जो नीचे पार्टिकल्स बैठे हैं वो ही क्या है समझ रहे हो ना बात समझ आ रही है आपको एक अगलेशन क्या होता है तो क्ट्रीकल्स डेखें जाएं लगना हरे बड़ा उजाएं क्योंकि इनका पार्टिकल्स यह ऐसा से थे जब यह क्या हुए, close आए, तो इनका particle size क्या हो गया, बड़ा हो गया, ठीक है, on addition of an electrolyte to the collidal dispersion, लेकिन कब होगा ऐसा, जब आप कुछ amount क्या डालोगे, उसमें electrolyte का add करोगे, क्लरे, करलोगे, coagulation, flocculation, precipitation, clear, अब देखो example, जैसे BACL2 solution है, इसको मैंने add करा, arsenic sulfide sol के अंदर, sulfide sol होते हैं, वो negative sol होते हैं, positive, द्यार, negative sol, ठीक है, यह मैंने discuss किया था, तो यह क्या है, negative sol है, समरे हो, मतलब इसके आज-पास कौन सी layer है, negative, तो यहां से negative के पास कौन जाएगा, BACL2, इसके ओपर plus 2 charge होता है, इसके ओपर minus 2, तो यहां पर negative है, तो इसको neutralize करने के लिए क कौन जाएगा, इसके पास, BACL2, तो BACL2, इसको क्या करेगा, neutralize करेगा, neutralize करेगा, तब यह particles क्या होंगे, इकटके होंगे, और उसको क्या बोलेंगे, coagulation, तो यह जो charge जा रहा है, इसको neutralize करने के लिए, इसको हम क्या बोलते है, that is a coagulated iron, समझार यह बात, कि मतलब इसक को कौन मनला coagulate कर रहा है, यह बला iron, तो इसको नाम दे दिया coagulating iron, clear है इतनी बात, आप देखो, when a small amount of electrolyte is added, the process is called the fluctuation, आप जो यह हम electrolyte add कर रहे हैं, इसी process को हम क्या बोल रहे हैं, fluctuation भी बोल रहे हैं, coagulation भी बोल रहे हैं, लेकिन क्या, जब आप क्या कर रहे हो, कुछ amount electrolyte का add कर रहे हो, electrolyte का amount add करने को हम fluctuation भोल रहे हैं, और जब electrolyte का amount add कर देते हो, तो जो यह particles है, यह क्या हो जाते है, settle down हो जाते हैं, क्यों electrolyte की डालने से, इनका size क्या हो रहे है, बड़ा हो रहे है, बड़ा होने की वज़े से, क्या हो रहे है, settle down हो रहे है, तो उस process को हम क् जैसे एक जाम्पल ब्लड निकलता है, मतलब वाइस को मुचलएघा होगा सिनकार गरते हैं किया दिए टो क्या है? भलड निकलता है तो जो बॉर जो होता है वह क्या करता है? फिटक्रील अप बिखा देता है सालून में जाते हैं ना शा딵र क्राते है कि वह ना की प्रोग देता है ब्लड नी निकलता अगे stop कर देता तो वह क्या हो गया उस ब्लड को वही पर उसने क्या कर दिया जमा दिया मतलब जंग वह उसके आगे ब्लड फो नहीं करेगा तो फिट क्री का यह रोल है तो बेसिकली क्या हो गया जैन इलेक्ट्रोलाइट सब्सक्राइब तो यहीं प्रोसेस किया है आपके पास क्या सब्सक्राइब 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 दा मिनिमममम्माउंट ओफ एक्ट्रोलाइट डैट इस इन मिली मोल्स डैट मस्ट भी आड़ी तो वन लिटर ओफ पॉलाइडल सुलीशन तु ब्रिंग अबाउट ता कम्प्लीट को अगलेशन देखो सुपोज मैं यहां पर कर रही हुँ ही सुपोज मेरे पास क्या यह ट स्पैसिफ़ाइड गिवन है फ्रीटर को यहां यह स्पैसिफाइड अमट गीवन है फिस वाल लीटर को लैडल सुलीशन में हम कितना मीनिममम अमाउंट औफ एलेक्ट्रोलाइट एड़ कर रहे हैं जिसकी बज़े से क्या हो जाए हो ऑगलेशन हो जाए समझा रेवाग इस 1-liter collider solution के अंदर हम minimum amount electrolyte का कितना add कर रहे हैं कि वो electrolyte उन particles की क्या करा दे coagulation करा दे उसी को हम क्या बोल रहे हैं that is a coagulation value समझारे बात जो value आएगी electrolyte की उसी को हम क्या बोलेंगे coagulation value सुपोर्ज मैं कहते हूं कि हमने amount डाला 0.005 इतने मिली मोल डाल दिया इतने मिली मोल मैंने 1-liter collider solution में डाले ताकि यह जो particles है यह क्या हो जाएं coagulate हो जाएं तो यह वाली value क्या कहलाएगी कि that is a coagulation value समझारे बात तो यह स्टैंडर्ड है 1-liter स्टैंडर्ड मान के चलना है आपको यहां पर बेटा हमारी electrical properties basically खतम होती है ठीक है next topic हम next lecture में discuss करेंगे कोई problem होती है then you can do comment and ask okay thank you